हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और चैनल को कर दो कर दो बैंनि कर दो कर दो लेए तेरी हिमत कैसे मुझ में आदू कहलेगी तुम हमें जो मर्दी बोलेगी और हम जबाब नहीं देगे क्या कि प्तू कंद sü एी प्तुम है इंधे भ़ा है ठोकत करते ए nylon करते लोक अ child करते खिायव, करते तुम है व्तुम है कि व्तुम है प्तुम है कि अगिए कि अरे गुस्य में चेली गई है यह ना इसलिए मोबाल आप करके रखाऊगा यैसे दिमाग शांत हो जाएका लवट आएगी साहब गुस्टे में तो थी बोलके गई थी मौसी के घर जा रहे हूं लेकिन वहां पहुची नहीं अरे बलराब जी बच्चा लोगों का एक तरीका होता है गुस्टा दिखाने का यह जाकर बैट जाते हैं और मा बक टेंसिल में आकर तिल में लाते रहते हैं वैसे यह गुस्टा 24 गंटे जादा नहीं टिकता आ जाएगी लेकिन साहब मेरी नीलम कल शाम लगवक छे बजे घर से निकली है बोली मौसी घर जा रहे हैं उसकी मौसी रादेपूर में रहती मुश्कित से दो घंटे का रास्ता होगा वहां पहुची नहीं पता नहीं राद बर कहा रही होगी फोन भी बद है उसका तल शाम छे बजे गई है ना आता 24 गंटा तो दो आज शाम छे के पहले आ जाएगी उससा थुख देगी लेकिन कोई हमारे ठीक से शिकायते दर्ज नहीं कर रहा है इसलिए तो हम आप से मिल रहा है मदद किजे साथ हमको असा लगा कि भाई के साथ नोग जोग यह तो बहाना है बहाग गयोगे अपने बाइफेंट के साथ और अगर कोई बहा लेगया हो तो चौबे हम हमारे था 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 और अभी नोकरी कर रहे थी कहा रामलाद बाभु के मिल में जगड़ा किस बात पर वाता जएतर था था यह तर वो पैसो को लिगे के मेरी दूसर रूपे लिए एंक saying अम्मा मेरे बखसे दुसार डिये हैं क्या силь और तुझे पता है ना ऊजडैति बेना पुछे तेरी बखसे को हाथ भी नहीं लगातें हम बाबा भी पिना पूछ नहीं लेंगे, तो फिर कहांगे मेरे दोसर उपे? रखे होंगे कही दे, ठीक से. नहीं, अम्मा, वहीं बखसे में रखे. शेतन, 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 मेरे बखसे से दोसर उपे लिये हैं? हम कहें लेगे, कोई काम दंदा नहीं है क्या? तो नजरे की चुरा रहा है, यहां देख, इससे पहले भी बीस-पचास उपे निकालता रहा है थी, यह माझ सोच की मुझे मालूम नहीं पड़ता था. ओ दीदी, खमाने लगी हो ना तो इतना इतना इतरान की जवरत नहीं है. जब, सीधे सीधे जवाब दे, दोसो रुपे लिए या नहीं लिए? कौन सा दो हजार रुपे लिए? मतलब लिए दोसो रुपे? हाँ, लिए लिए लिए. क्यों? कोई भी मुझसे भिना पूछे? हम पूछते, तो तू देती क्या? चू लिए बोल! अरे, दोस्तों को चॉले बटूरे की पाटी दे ली थी हमें. चल, रास्ता चोड़ अभी. नीला मँब जाने भी दे, बिटा. क्यों जाने दू अम्मा? इसकी पढ़ाई के लिए मैंने अपनी पढ़ाई चोड़ दी. और तुझे पता भी है? वो पैसे हम क्यों जोड़ रहे हैं? दोस्तों रुपे के लिए थी नोटन की करनी ज़रूरी है. दोस्तों को चॉले बटूरे खिलाना ज़रूरी था? अरे, कौन सा आस्मान तूट पड़ा? तुने घर पे चोरी किया, चेतन. क्या? चोरी. चोरी की हमने? तुने भी उसे चोर कहा ना, आप जाने दे. घर पे पैसे चुरा है उसे, क्यूरा तो चोर में उसे? बस भी कर, तेरी बाबा से कहकर तुरी दोसो रुपे लौटा देंगे. और इस महने मेरे हाथ में दोसो रुपे कम देना, बस. अम्मा, तु हमेशे चेतन की तरफदारी करती है, और सही नहीं है यह? निलम, अब बहस मत कर. जवान लड़का है, उसे इसे चोर नहीं कहते. अब माथा थंडा कर, और चाई पी ले, चाई. मुझे नहीं पीनी कोई चाई है. निलम, निलम, बेटा. पीटा, तु काम से थक्यारी आई है, बेकार में ही तेरा ब्मारा चड़ गया. मैं घर चोड़के जा रही हूँ. तु जब देखो, चेतन की तरफदारी करती रहती है, मुझे नहीं रहना है यापे. क्या बच्पना है ये? और कहां जाएगी तू? पता नहीं, पर यहां नहीं रहना है, ऐसे किसे पता नहीं, और कहीं नहीं जाएगी तू? जाओंगी मैं, मैं मुझे की घर जा रही हूँ और यहां कभी वापिस नहीं आओंगी, तु लोग चेतन की तरसदारी करते रहते हूँ ना, बस देखते जाओ, वो आगे अगे पस्ता हो, नीलम रुख, नीलम, नीलम, नीलम रुख जा, नीलम बेटा, जा जा के माफी माग दीदी से, अमें चोर बोली, चोरी नहीं की हमने, अरे अपना घर है, ले लिए पैसे बस, नीलम दीदी सच में गर छोड़ कर चली जाएगी, ऐसा मैंने सोचा नहीं था सो, इन अरे अर्शना साब, हमें अर्शना से बात कर दिया, वो तो यही है सर, बलराम के घर, हम कल से यह आए हुए, नहीं माडम, नीलम ने दस तारीक हो, हमें कोई फोन नहीं किया, और वैसे भी जब भी हमारे गर रादेपुराती है, सबसे पहले हमें फोन करती है, काफी करी हो तुम दोनों? जी माडम, कुछ पता है, जा कहा सकती है? कहीं नहीं माडम, वो बिना बोले गुस्ते में तो कहीं जाई नहीं सकती है, और कुछ भी हो जाए, वो अपना फोन कभी बन नहीं रखती है, अमारी बेटी को अच्छे से जानते हैं, हम उसे कुछ बात पर गुस्त जरूर आता है, पर तुरंट शांत भी हो जाती है वो, और मैडम जी जड़ा सूची, 21 साल की लड़की, दो दिन बिना किसी को बताये कहां जाएगी, निलम दीदी जब भी कॉलेज जाती थी, तब उनकी दो खास सहीलिया थी, मधु और कंचन, हम उनके घर भी हो आए, सर, लेकिन दीदी बहापर भी नहीं थी, कहीं और जा सकती है, निलम भी हो, तब रुमाल जी इतना बड़ा है शेरगन, हर कोई हर किसी को जानता है, दरजेनों लोगों ने निलम को बैक लेकर निकलते हुए देखा था, लेकिन निलम के दीमाग में क्या चल रहा था, ये कोई क किसी से, या फिर पहले से ही तय होगा हाईवे पर मिलना किसी से, साब, मुल्सिपल और सारे प्राइवेट असपसाल खंगाली है राधिपूर्ता, वगर दस अप्रील के शाम तो कोई भे एक्सिन्ट वाला केस नहीं आया है, जिसमें 21 साल के लड़की शामिल हो, आप, मैं आप, मैं नहीं मानता मैडम, बिल्कुल नहीं मानता, कि निलम जैसी लड़की गुश्चे में घर चोड़ेगी और वापस नहीं लटाईगी, आप ये निलम और उसके परिवार को कितनी अच्छी तरह से जानते, रामलाल जी? निलम जैसी महनती लड़की तो मैं आज तक देखी ही नहीं, और ये गुनु से अपने बाप से मिला है, बल्राम, वो भी बहुत महनती आदमी है, बरसो से फेक्टरी में लोडर का काम करता है, निलम या पिछले दो साल से काम कर रही है, जी मैडम, बच्ची ने पढ़ाई जोड़ी घर में हाथ बटाने के लिए, मेरे पास आई, तो मैंने तुरंत उसे काम पर रख लिया, सज बताओ मेडम, जितने मैं उसे पैसे देता था था न, उससे ज्यादा मेहनत करती थी हो, कभी शिकायत का कोई मौका ही नहीं दिया, कभी एक मिर्ड़ भी जाया नहीं करती थी, पुरे लगन से और ध्यान से सारा काम समय से पहले करती थी, और हाँ, अगर आप लोगों को लगता है, कि कोई लड़का वड़ा का मिलने आता था, तो भूल जाए, ऐसा कुछ भी नहीं था, रामला जी, घर का कोई मसला, आप से कभी कुछ का निलम ले, जी नहीं मैडम, अगर घर का कोई इतना वड़ा मसला होता, तो पडोसियों को जरूर पता चलते, और वैसे भी शेर गंज में कोई भी भाद चिपी नहीं रहती, माजरा जरूर कुछ और ही होगा, बखसे में अपने बताया, गुसे में ने चेतन से का कि तुझे पता है ना मैं किस ली पैसे जोड़ रहे हैं, और तुझे पता भी है, वो पैसे हम क्यू जोड रहे हैं, नीलम किस ली पैसे जोड रहे हैं, गर में एक और कमरा बनाने के लिए, एक और बात बता दो, उसने पढ़ाई अपनी मरजदी से छोड़ी थी, मैंने उससे कभी कुछ नहीं कहा था, वो समझदार है, वो भाब गए थी, मेरी हैसियत नहीं है, उसे और चेतन को कॉलेजर पढ़ाने के लिए, तो चपचाब उसने काम करना शुरू कर दी, क्या कोई और भी वज़े है, जिस वज़े से न निलम को गुस्सा आया और वो घर चोड़ कर चली गई, नहीं चेतन, अमने निलम को घर जाते हुग नहीं देखा, राकिछ भाया हमने को इतना भी बड़ा जुरू नहीं कर दिया, कि दीदी घर चोड़ के चली जाए, हमें नहीं लगता कि सिफ तुमारे हाथ उठाने के व अभी, हम लड़का देख रहे हैं, प्रिष्टे हा रहे हैं, पर अभी कोई बात आगे नहीं बड़ी, पर क्या निलम राजी है, शादी करने के लिए, नहीं है, लेकिन हम तो माबाप है, हमें तो सोचने ही पड़ेगा उसकी शादी के लिए, बाबा, अभी नाई सोचो तो बैतार है, ऐसा कैसे नहीं सोचें, एक तो एक किसकी हो गई है, उपर से कमाने लगी है, कल को यह ना कहे कि पैसो के लालाच में तरी शादी नहीं करा रहे हैं, और अर अचना तुझसे दो साल चोटी है, फिर भी तेरी महादेवी मौसी ने अभी से इसके लिए लड़की द नेकना शुरू कर दिया है, अम्मा, एक बार हमारे कर का दूसरा कमरा बन जाए, फिर कर देना हाथ पीले, मैं कौन सा मना गर रही हूं, क्यों? दूसरा कमरा बन वाने के बाद यही पर जमे रहने का प्लान है, हां? ने शादी ही नहीं कर तो यही रहूंगी ना, मतला वो प अज़दाल लड़की है, वो यह बॉइफ्रेंड शॉइफ्रेंड के चक्कर में तो कभी आय नहीं सकती है, गिता, नेलम की कॉलिज फ्रेंड, मदोर कंचल, इन दोनों से भी बात करो, हो सकता है कोई बॉइफ्रेंड वाला माम लाओ, से नेलम के मौसी की बेटी अर्चना, वो काफी क्लोज है नेलम के, उसे लिए बॉइफ्रेंड नहीं किया, अच्छना करीब ज़ूर है वर है तो मुसेरी मेहनी, हो सकते हैं नेलम उसके साथ कुछ शेल लागिया हो, नेलम फस्टेर बीकॉम तक पढ़ी है, आज पी टिफिन भूला ना, तो कल्से नाश्ता हो, कोई और है, हमारे नेलम के बीच में ऐसी बाते नहीं होती थी, दर असल एक दो बर हमने उसको घर छोड़ा तो हमने पूछा कि भाई भाई लड़का तुम्हें पसंद क्यों नहीं आए, तो हमेशा उसका एक ही जवाब रहता था, कि राकेश भीया, हमें भी शाधी नह अगर कोई होता भी, तो रिष्टा इतना छुपा हुगा कैसे रह सकता है, कोई था मधू, कंचन? मेरे साब से नहीं, नेलम ने हमें कभी कुछ बताया नहीं मैडम, तो स्कूल से लेकर कॉलेज तो तुम तीनो साथ में थी, नेलम ने कभी कुछ ना बताया, लेकिन तुम दोनों ने कभी तो कुछ तो महसूस किया होगा, वही तो माडम, कभी कुछ महसूस नहीं हुआ, मतल किसी को भी ना बताने वाला टाइप का फिर भी एक टाइम पर वो अपने माबाब को तो ज़रूर बताती है हाग जाना उसका स्टाइल ही नहीं है मैडम जब नेलम के फोने कोट से तो कुछ भी नहीं मिला है अपने फादर और बोस रामलाग के लावा यूसेज लग बगना की बराबर है लास्ट फोन लोकेशन दस्तारी की शाम को शेर गंच हाईवे हैं उन हाईवे के पास स्टाइवे के पास स्टाइवे जी हाँ साथ बजे अगर नेलम अपनी मौसी के कर जा रही थी तो अपना फोन सी जोफ क्यों करती खिर पैले से प्लैन था कि फोन सीच ओफ कर कहीं भाग जाना है जबर दस्ति उसका फोन सीच अप कर वाया गया अगर उसका फोन सबर दस्ति सीच जफ कर वाया होगा सार तो मतलब शाइक निखने में प्रिख भूगा ए की आदि नज अगा पंचली जिक शवाइव और भूदाद बता करो लड़की कहा पर रहे नहीं तो तुम दोनों लापता होगे हम इसा के लिए एक लिए एक जाल कीलड़की है फोट फूटो पावड कर दिया मैंने आपको जर आप अनाइडेंटिफाइड बॉडिस के रिपोर्ट में चेक कीजिए दस एप्रिल की शाम को गाया वोई थी नीलंबिची यारा तारीक से लावारिश राशों की जो जो रिपोर्ट है आपके पास मुझे तोरण भीज दिखते हर एक हिस्टी सिटर की एक मुव्मेंट को चेक करना है यह उन हिस्टी सिटर की लिष्ट है जिन पर रेप और एटेम्टू रेप के चार्ज लगे हुआ है मुन्ना यह मडर और एटेम्टू मडर वाले हिस्टी सिटर की लिष्ट है इन में से कोई भी जरा सा भी आनाकानी करे कुछ बोलने में तो थाने में हाजरी लगाने को बोल देने आप कह रहें के नीलम दीदी के साथ कुछ गलत हुआ है पांच दिन हो गए है इस बात की हमारी नीलम ने तो आस तक किसी का कुछ बिगाड़ा ही नहीं पता ने इस नालाक ने उस पर हाथ चूटा है शेर गंज में कोई ऐसा है जिसने कभी नीलम को चेड़ा था और उस दिन मौके का फायदा उठा कर उसे अगवा कर लिया हो कुछ समझ नहीं आरा साब कोई हमारी नीलम के साथ ऐसा क्यों करेगा जोबे पूरा इलाका दुबारा से चान मारो एक एक जगे अंदा डबल सब पूरे गया डेस्ट्रिक में कहीं भी लावारे सलाश नहीं मिले जो नीलम से मैच करती हूं तो पर यह लड़की गई कहा इस्ट्री शीटर्स की अर्सों बाद यत अगर किसे ट्राफिकिंग वाले ने हमला किया भी होता तो कम से कम उचिलाती ही फाइट करती और सर वो जिस रूट से जाते हुए दिखी थी शेर गश की लोगों को वो रूट उसमें भी सुनसान नहीं है कई सारे मकान है उस रास्ते पार अगर वो चिलाती है तो कम से कम 30- तो चिलाना रूलाउट करते हैं मतलब जबरदस्ती उठाकर ले जाने वाले मामले को रूलाउट करते हैं हाइवे पर फोन से चोफ़ों के लड़की नखुद क्या होगा पका कोई बॉइफरेंड वाला मामला नहीं है से नीलम के क्लोज फ्रेंड मधूर कंचन उन्स अभी क्या वो हमें छोड़की गई है इसे थपड को लेकर बता देते तो चार थपड मारते हैं चेतन को नहीं रश्मी बात कुछ और है किसी लड़की के साथ भाब तो नहीं गई नीलम यह कुछ साथ उसकी भागने के इरादे को और हवा दे गया हो कोई ललका था क्या नीलम ने तुम्हें कुछ बताया कभी कैसी बात कर रहा आप से कोई बात चिपाई है कभी शायद कोई और चुपा रहा है सब कुछ जान कर भी कौन पता नहीं रश्मी मुझे क्यों लग र इक दोान हे है नुकर तो रिए रोन कि मुझे कुछ नहीं बोला हैं आप लोक मेरा यकीन क्यों नहीं कर रहे हैं देखो हमें तुम्हें कुछ उपा रिए बिटा देख बीता बाद ने पता चला कि तुम्हें कुछ akan तो बहुत बुरा लगेगा हमें रश्मी दीदी और बलराम जी जाजी को मुझ दिखाने लाइक भी नहीं रहेंगे मैं सच कह रही हूँ मुझे कुछ नहीं मालूम है और आप लोग एक बात समझ लो निलम दीदी कब आती है हमारे गर शनिवार यार अविवार को क्योंकि उसे एक ही दिन छुटी होती है और दस एप्रिल को तो सोमवार था तो अगले दिन उसे काम पढ़ नहीं जाना था क्या तो वो यह कहकर कैसे निकले कि वो हमारे गर आ रही है मुझे तो इसी बात में जूट नजर आ रहा है तो कहना क्या चाहरी है यही कि वो इसा कहकर निकल नहीं सकती कि वो हमारे गर आ रही है क्योंकि वो कभी ऐसा करती ही नहीं है तो रश्मीदी जी ने तो हमसे यही कहा ए भगवान कहीं तो ये तो नहीं कहना चाहरी है कि रश्मीदी हमसे जूट कह रही है सर्ब मैंने डाइवर्स लगा दिये अगर सुसाइड होता तो साथ दी में बॉड़ी फूलकर ऊपर आ गई होती है कहीं आके बहतो नहीं है सर्ण नदी से लगर जितने भी गाउं है मैंने सभी के थानों को अलर्ट कर दिया था कहीं सभी किसी बॉड़ी के मिलने के कोई ख़ब नहीं आई अभी तक मैं सोच रही थी कि नीलम के बार में हमी जो भी सुनने में आया है काफी मजबूत के इसम की लड़की लगती है पढ़ाई छोड़ी ता कि फादर का हाथ बटा सके इमांदारी से काम कर रही थी पैसे बचा रही थी पस अब भाई से एक जगड़ा एक थपड़ और इस कारण सुसाइड कर लिया इससे कुछ लॉजिकल नहीं लगता है यह पॉइंट तो है किता लेकिन नीलम के अभी तक ख़बर क्यों नहीं मिली है कोई भी नीलम बिष्टी के पॉस्टर्स हमने शेर गंज, रादेपूर और आस पास के सारे इलाकों में लगवाए नीलम को गायब हुए अब दस दिन हो चुके थे पर अजीब बात थी कि हमें रिस्पॉंस लगभग ना के बराबर मिला पर एक मसला था एक किस्सा कही जो अब भी हमारे सामने नहीं आया था यह अतीत में हुई एक घटना थी मैंने गेट पे लक्षमन को देखा तब जाके मुझे याद आया तो पुलीस को बोले या रतना मैम को तुम दोनों को लगता है हरी शंकर ने कुछ किया होगा रतना माडम हमें जैसे ही कुछ याद आया तो हमने सुचा आपको बता दे हमें यह बात पुलिस को बता देनी चाहिए वो पुलीस वाली मैडम थी ना वो बार बार पूछ रही थी क्या कॉलेज में कुछ ऐसा हुआ था जिसकी वज़े से किसी ने कुछ किया हो कॉलेज में सिक्योटी गार था ये सर हरी शंकर गुपता दो साल पहले की बात है हुआ क्या था नीलम ने हरी शंकर के खिलाफ शिकायत की थी क्या है जब देको तब घूरता रहता है मैं आपको थोड़ी घूर था अंधी नहीं हूं मैं हर रोज देखती हूं आके फाड़ फाड़ गे देखता रहता है हुआ किया है तुझे मुझे कुछ नहीं हुआ आप गलत मतलब निकाल रहे है आच्छा तो तु यह समझा मुझे इस बात का सही मतलब क्या निकालू ने लड़की गलत समझी है मैंने किसी को नी छड़ा है चुप रहो तुबहें सिक्योरिटी के लिए रखा है ताके तुम स्टूड़ेंट्स की हिफाज़त करो और तुम हो के उनी को छेड़ते हो अधा नहीं देख रहा था हा तो बता ना किस नजर से घुर रहा था उसको नहीं रतना जी वार्निंग सही नहीं है डारेक्ट डिस्मिस हम लोगे ने इसे इंसानियत के नाते एक मोखा दिया और कहीं इडियेट ने उस मौके का गलत फैदा उठाया तो कहीं रेप, वेप, मडर वडर कुछ कर दिया तो हमारा खोलेज तो बदनाम हो जाएगा ना अरे गुरू खुसुर खुसुर तो हो ही रही है दुबजी आखे नीलम का पुरा परिवार जोड क्यों बोलेगा ये तो बल्राम भाहिया रश्मी भावी और चेतनी बता सकते हैं लेकिन गामालों को क्या लग रहा है अरे यही कि अगर मोसी के घड जाने के लिए निकली हो अरे गुरू हम लोगों के मूह में पान डालते हैं तुम हमारे मूह में शद ढालते हो अरे जितनी उड़ती खबरती सब बता तो दी मधू कंचन नुकरी से निकाले जाने के बाद क्या कभी हरी शंकर ने नीलम को कोई धंकी वम की दी थी धंकी दी थी किने ये नही मालू म पर नीलम ने कहा ता कि उसने बात की थी क्या बात की थी कंचन क्यार पीछा करने लगा था वुचक्छ्ण मधे नहीं ए maggot क्या श्युक्ण्जे करने से पहले भी भूणता था पीछा कर था इस बादी तो अंचन अचन कि अब क्या है आपने गलत किया मैडम हा गलत किया कॉलेज में नहीं पुलिस में तुमारे शिकायद दर्ज करनी चाहिए थी और अब भी देर नहीं है जा सकती हूं पुलिस्टेशन अब करोगे तो क्या फरक पड़ेगा साजा तो मुझे मिल चुके कोई भी काम नहीं देरा म अब मेरा नाम खराब कर नाम नहीं तेरी नजरे खराब है उसी का फैल ही अब मेरा पीछा करना चोड़ दियो और चला जाए आसे और अब भी पुलिस थाने चली जाओंगी उसके बाद निलम ने कभी हरिशंकर की बात नहीं किए लेकिन तुम दोनों ने ये पीछा करने वाली बात हम से क्यों छुपाई हमें लगा कुछ सीरियस मसला होता तो वह खुद-बुच कम्प्लेन करती आपके पास लेकिन उसने कभी की नहीं तो हमने भी नहीं की सर यह रहे हर्शंकर गुपता के सारे डेटियल्स फोन नंबर अड्रेस सब कुछ फोन नंबर अड्रेस यह सब दो साल पराने हैं? सर हमारे रेकॉर्ड में तु यही है सब्सक्राeler में अडर्डेस रेंत ही Chemu फोन तो झालाइस अड्रेस राटीे यह बोटक अडरा टेनक्टत फोन थासे होह थिर्टलम करेंद थी यह क्वड़ सब तो अधि मेंtaćटे रॉवर्ण ठोई हபो नी बरें हुवर्ण यह ही केविज Psalm इलम बिस्ति को जानते हैं सुना है मेडम वो इस्टूडेंट बात करते रहते हैं लड़की गायब है करके दीदी ने हमें चोर कहा हमारा हाथ उड़ गया और हम गुसे में भार जाके बैठ गए तो जब तुमारी दीदी खड़ चोड़ कर चली गई तो उसने घर के बार तुमसे कुछ बोला था नई सर दीदी बहुत गुसे में थी अम्मा ने हमसे कहा कि जाके माफी मांग लो लेकिन हम अपने एगों में थे हमने माफी नहीं मांगी सर लेकिन हमें थोड़ी पता था कि दीदी लोटने नहीं वाली चेतन जब तुमारी दीद एक वमर्य शॉए मृजिन कि वह तुम्हारी मौशिक है जा औरा अवक्षट को नियुक्त तुम्हारे बाबा मशार करप alltså गए तुम्हारे बाबा गर नहीं लौटते है तो मसलब यह बास सिर्फ तुमारे माने वास हो के सकते तुम्हारे बाबा ने कभ फोन किया तरादेपूर ये जानने के लिए किया नीलम वाह पर आई है जब वो शाम को घर लोटे थे काम से कितने बजे थे साथ सवा साथ क्या सपास महादेवी क्या नीलम ने तुम्हे फोन किया अभी तक नहीं आया जी जाजी ना मुझे ना अर्चना को यह किन आप लोग बता क्यों ने रहें कि आकेर माजरा क्या है अब क्या बता है यहां चेतन के साद उसका जगड़ा हो गया तो गुस्से में निकल गए छे सवाचे के करीब यहां से यह कहके कि मौसी घर जा रहे है यह राम एसा क्या जगड़ा हो गया जीजाजी और इतनी शाम को अकेली कहां चले गए लड़की राम जाने महादेवी इस निलम को इतना गुस्सा क्यों आता और पगली ने फोन भी बंद का रखा साड़े छे की भी बस लियोगी आसे दीदीने साड़े आठ बजे जब मौसी को फोन किया तो दीदी तब भी भानी पहुंची थी और तब भी दीदी का फोन बंदी था अच्छा चेतन क्या लगता है तुम्हे ये जगड़ा ये थपड़ ये सिर्फ एक बहाना था हो सकता है घर छोड़ने का असली कारण कुछ और ही हो मतलब सर मतलब ये मौसी के यां जाने वाली बात क्या जोटी है लेकिन सर हमारी अम्मा जोट क्यो बोलेगी अर्चना ने हमसे कहा कि वो शनिवार या रभीवार को ही वहां आती थी या किसे छुटी के दिन वो अपने काम पर एक दिन के लिए भी एपसाड नहीं रहती थी और नहीं लेट होती थी तर उसे बुस्ता चाहें जतना भी आया हूँ जतन क्या जांते हो तो कुछ नहीं क्या जांते हैं जिस दिन उसे कॉले से निकाला गया उसके एक हफते बाद ही हरिष ręकर नहीं नहीं िड़ दो साल पहले वहां से कहा हुआ चला गया यलीन उस वाक्य की बाद किसी ने भी हरिषcial गुपता को नहीं देखा पूरे शेयर गंज में कही नहीं अगर आप चाहें तुमैं उन लोगों से कॉंटेक्ट कर सकता हूं, जो हरी शेंकर के टेस्ट में हो सकते हैं, तो उसके नहीं हो? उस कॉलेज बाले मामले के बाद मैंने उसे कभी भी काम पर नहीं बेगा और नहीं कोई बात हुई हमें उसका लेटेस फोन नबर चाहिए दिनेश हमेश है कि नीलम विष्टे के साथ उसी ने कुछ किया है मैं बंदों से बात करता हूँ और जो भी जानकारी मिलती है मैं तुरंट आपको दूगा सथ टाइमिंग खटक रही है बदले की कोई टाइमिंग नहीं होती है किता हमने कई केसेस में देखा है लोग बाग 20-20 साल के बाद भी बदला लेते हैं समित 10 हेपरिल के शाम की टाइमिंग की बात कर रही है नीलम जगडा करने के बाद घर से गुस्ते से निकलती है अब फिर उसी दिन उसी शाम को चुन-चुन के उसे कौन मिलता है भरी शंकर गुपता तूमच इक्तिफाक सर जरूर है पर एक से जादे इत्तिफाक होते तो हम दुबारा सो सकते एक का गुस्टा एक का बदला आपस में टकरा जाना लुए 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 तूम आपसे गुए अधिनाव मादे ओक उसकता है बड़ सर्थ लुए जादे का इसा नहीं हो आपसे पर इसे अमारा सवाल तो चेंज नहीं हो जाता है कि नीलम विष्टी कहा है या हुआ उसके साथ अधिसादी सेतने जैसा बताया, बल्राम के फोन रिकॉर्ट्स के मुताबिक, सेम उसी टाइम पर उसने कॉल किया था महादीवी को. सेहाथ तर ऐसे गैसे में पैरेंट्स और फ्रेंड्स कुछ बताएं ना बताएं, लेकिन कॉल रिकॉर्स चुपे बॉइफरेंड और अफेर्स का अंदेशा लेती हैं. नीजए निजए ठाइम के पास दूसरा फोन होने के जांसें काफी कम है, और उस देशा ने काहों पनीए हैं? अगर दूसरा फोन होता तो कही ना कहीं बॉइफिंड भी होता जो राधेपुर में या यहां शेर गंच में या कहीं तो होता और उसके बारे में हमें अंदेशा तो मिल ही गया होता हरी शेंकर बुटा के पीछे हाथ दोबे पढ़ जाओ सर्थ और मैं परताओं प्रिष्टी परिवार के पीछे चैनो ने कुछ निलम के साथ कर दिया है कुछ उपा रहे है मुई साजिश है चेतन ने मुझे बताया है कि आप लोग हमी पर शक्कर है कि हम जूट बोले है आप ही बताई है हम जूट के बोलेंगे हम मा है निलम की देखिए एक एस बड़ा जीव है हमारे लिए निलम गुस्ते में गर से निकले उसका कोई बॉइफ्रेंड प्रेमी है नहीं जबर्दस्ती उठाया जाना लगबग असम्दी तो फिर निलम गई कहा वा क्या उसके साथ यही बात तो हम पुछरें साफ क्या हम अपनी बेटी की शकल देख पाएंगे कभी देखे इस वग्त हमारे हाथ में सिर्फ हरिशंकर गुपता का सुराग जो भी ताक में मिला नहीं है हम पुछरें हमारी बेटी कर भी मिलेगी साईसलामत घर लोटेगी इस वक्त मारे लिए कुछ भी कहना मुष्किल हम इस सब भामना को भी टटोल रहे हैं कि क्या निलम खुछ से यहां से बहुत दूर चली कही है पर सवाल यह कि क्या निलम ऐसी है इतना गुस्ता भरा था उसके अंदर एक भाई को अपनी बहन पर हाथ उठाने का पच्तावा था इस जगड़े की वज़े से उसकी बहन गुस्से में घर छोड़कर जो चली गई थी एक बाप अपनी गुमशुदा बेटी के बारे में कोई ख़बर सुनने के लिए तरस गया था एक ऐसा दिन नहीं गुज़रा जब बलराम थाने ना आया हो और अपनी बेटी के बारे में पूछा ना हो पर उसे देने के लिए हमारे पास कोई जवाब नहीं हो कि उसकी बेटी कहा हो सकती है क्या हुआ होगा उसके साथ इस वक्त तक हम हरी शंकर गुपता को नहीं ढून पाए थे इस केस में हमारे पास एक ही संदिग्द था वही मुख्य संदिग्द था और वो था हरी शंकर गुपता दिन हफते बले हफते महीं में फिर भी नीलम विष्टी केस एक इंच आगे नहीं बढ़ रहा था महिने बीच चुके थे और एक फॉन कॉल आया हलो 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 अरे कौन है भाई कुछ तो बोलो वो हावाज मेरी नीलम कीती अरी सहब क्या बोली जादा तो कुछ निए बुछी पस एक नाम लिया राकेश जागा बोली सब के पीछे राकेशा किस सब के पीछ बल्राम जी ये तो नहीं पता मैरी बच्ची रो रही थी और कह थी के औरे कुछ तो बोलो कौन है ती राद गए अलो बापा बापा नेलम नेलम बिटा, कहा है तू? बापा मुझे बचा ले, मुझे बचा ले ले अले मेरी बच्ची, ये तो बता तू है कहा? बापा मुझे नहीं बता मैं का हूँ यह सब राकेश भाया ने किया है, बाब मुझे बचा ऐसा लग रहा था कि डर डर के छुपके बात कर रही थी कहीं से सर, यह नमबर ट्रिपिर फू नाइज रोट साइमिल से कॉल आया था, वो अभी सुछ टॉफ है लोगेशन, डेटियल और रेकॉर्ड बेजने के लिए बोला है साभ, अब तो आपको पता चल गया ना कि लड़की जिंदा है आप ही कुछ कर सकते हो, बचा लो उसको हाँ सर, और उस शाम को दीदी बट ज्यादा गुस्से में निकली ती गर से और रास्ते में उस राकेश के बच्चे नहीं पासा होगा दीदी को, मैंने, मैंने राकेश तूने, उसने तेरे नम लिया सर, पगला गया है बलरामजी, हम शेरगंज में यहाँ अपना काम कर रहे हैं बला हम ऐसी घिनोनी हरकत क्यू करेंगे बलरामजी और रश्मी भभी को और कोई नहीं मिला फसाने के लिए जो हमले होँ पे इजाम ठोक रहे हैं, ना कोई सब्रूत ना कुछ, बस ले लिया नाम हम क्या बता हैं, हमारा तो दिमागी सुन पढ़ गया है आप ही पताईएं कोई लगबाकी ग्यारे महीने बाद फोन करता है और फोन पर रोत ती हुआ कहता है कि राकेश नेुसे फसाने राकेश नहीं कहा है राकेश भईया गाध नीलम तुझे राकेश बहँया कहके भ Archie प्लोसर भी झाख पूलाता है और आया भी था, तो क्या नीलम ने किया था? पून आया भी था? तरस अपरेल की शाम को, क्या तुम नीलम से मिले थे, राकेश? सर, मिला होता तो पताता नहीं मैं. और मिला होता तो कहां ले जाता मैं उसे? अपनी पतनी वनीता के पास, वो कुछ नहीं बोलती है, कहां से फोन किया था निलम ने से, निलम ने बताया नहीं है, तो पहले उसे ढूलिए, पता कीजिए, पर उसने ये जरूर बताया कि तू ने उसे फसाया है, सर फसाया तो आपको जा रहा है, हमें तो लगता है बलराम तो नहीं किया उसने तूने उसे नहीं करने दिया होगा करें छुपा गर रखाया निलम को अरे सर मैं घर और दफतर के बीच में रहता हूं कहां छुपाऊंगा उसे और क्यों यह तुई हमें बता दे नहीं तो भी निलम हमें बताएगी और एक बात अच्छी तरह से समझ ले अगर यह सच निकला कि तूने निलम को फसाया अरे सर फसाया तो हमें जा रहा है ऐसे ग्यारा महीने बाद कोई नाम लेता है क्या आजंदर कल चलना है मेरे साथ माके लिनी जा सकता यह जाना कहा है बल रहा हूं इलहाबत क्यों उस्तब रास्ते में बता दूंगा तुए चलोगे ना तू मेरे साथ एक मिर्ट बल रहा हूं यह पांच दिन पहले जो फोन आया था जब वो सच मेली लम का था उसने सच मेरा के जा कनाम दिया था जा कर दो आव पांच आया थाओ। दोना दाफते में. काकजर, दस मेर्ट मेर्ट में आजाएंगी. तुम्हारे बाबा और मोसा दो दन के लिए कहा गए थे चेतर? बढ़ा ही नहीं रहे सरे, लेकिन कुछ तो है. और हमें लगता है कि बाबा जानते ही कि निलम दीदी के साथ क्या हुआ है. तुम्हारे बापा किसी तरह शामील हो सकते है निलम के गाई बोने में? नहीं सर, हमें नहीं लगता, लिकिन बाबा जबसे लोटे ना, तबसे बहुत खामोश है. सर, कुछ तो है जो हो जानते हैं. पर तुवारे बाबा और मोसा कहा गये थे घर पर कुछ तो बता गये होगे नहीं सर नहीं बता, नहीं बता और ना अमा को इसे अच्म कहां जा रहे हैं आप नहीं बता सकते रश्म जाना अब कुछ है निलम दीदी की कोई खबर है ना तू हाथ उठाता ना यहाफ अताती। बहुत पच्ता रहा हो बाबा। आप बताईए तो कहा जा रहे है। बाबा। अर्चना के बाबा ने कुछ नहीं बताया हमें। बस इतना बोले, बलराम जीजा जी के साथ जा रहा हूं। अर्चना, मौसा जी तुमको कुछ बोले थे क्या। नहीं चेतन। जब अम्मा को कुछ नहीं बताये तो हमें क्यों बताएंगे। बहुत डर लग रहा है हमें। अचानक सी रात को पोलाया। बस इतना बताये की नीलम का है। लेकिन बलराम मौसा जी ने पुलिस को बोला कि नीलम ने राकेश भाहिया का नाम दिया। लेकिन राकेश भाहिया का तो उन्हों ने छोड़ दिये। हम मिले थे अभी उनसे। हमसे तो कुछ उल्टाई कहने लगे। तेरे बाबा जूट बोल रहे हैं। समझा। ये नीलम को क्यों अगवा करेंगे। फिर ओती के लिए। वो भी तुम लोगों से। कॉलिस पढ़ रहे हो ना जरा दिमाग लगा। हमको तो कुछ समझी नहीं आ रहा है। बाबा और मौसा जी कही चले गए। वो भी हमको बिना बता है। लेकिन जब से लोटे एकड़ गुम्सुम से रहने लगे। कुछ तो ज़रूर हुआ है सर। क्या केचड़ी पगड़ी है बल्राम जी ? क्या ? अपने साडू भाई राजिंद्र के साथ कहां कही था ? काम था ? काम था ? इसा काम ? अपने काम से गया था ? जी वो कुछ नीजी काम था ? हाँ तो बोलिये ना क्या नीजी काम था ? बल्राम का काम था ? मैं तो बस साथ कया था ? ऐसे गोलगोल बात करने से तो हम पीछे हटेंगे नी राजेंजी ? तो बोलिये क्या नीजी काम था ? नीजी काम था ? जिसके बारे में दूसरों को जानने की जरुवत नहों, आप लोगों को हर चीज पे शब क्यों है, शब इसलिए बलराम जी, राजन जी, क्योंकि आप सिर्फ हमसे ही नहीं, अपने घरवालों से भी कुछ उपा रहे हैं, मैं शेरगन छोड़ना चाहता हूं, इसने इलाबाद गया था नए काम की तलाश में राजन दर को साथ लेके, अब इसमें इसा भी कुछ नीजी नहीं है, पहले ही बताते थे, काम मिला? नहीं, फिर जाना है, पर आप जा क्यो रहे हैं, शेरगन छोड़ कर, मेरा दम गुटता है, बेटी की याद सता थी, आप लोग को अंदाज हरी शंकर गुटता, क्या किया उसने आप, जानते हैं कुछ? जानता तो, अभी तक चुप रहता? ससच बोले बल्रम जी, क्या नीलम ने वाकई में आपको फोन किया था? जिस नंबर से फोन आया था, वो नंबर बे दिया, क्या आप लोगों ने कुछ किया? आप लोग तो वो फोन के रिकाट से आदमी का पता कर सकते हैं, तो फिर इस नंबर के रिकाट क्यूं निकिलवा रहे हैं? कल आने के संभाग नाया है, वक्त लगता है इंचे जोगे. टाइम तो बहुत लगता है, सहाब आपको. ग्यारा महीन हो गया, मेरी बेटी को गायब होया. सच है प मेरी बेटी है, मैं कुछ दोन लोगा. आपने हमारे लिए मेरी बेटी के लिए कुछ नहीं की. आप भरोसा नहीं रासा. हमें माफ कर दीजिए, हम चलते हैं. झालते हैं. झालते हैं. झालते हैं. आपको. आपको.